आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, यहाँ पे Question है Alcohols are prepared on industrial scale by Hydration of Option 1 है Oliphant, Option 2 है Fermentation, Option 3 है Molasses and Option 4 है Aldehyde तो Hydration अगर हम देखेंगे जो Hydration Method होता है Alcohols बनाने का वो क्या होता है हम कोई भी Oliphant में यानि कि For example हम ले रहा है Ethylene For example हम ले रहा है Ethylene अगर हम Ethylene में Hydration Method करेंगे तो क्या होता है यहाँ पे हम डालता है Concentrated H2S4 बहुत सारे Hydrogen मतलब H प्लास आयन रहते है तो जो Double Bond है यह ऐसे Hydrogen का अफ्टेट कर लेता है इससे क्या form होता है इससे एक Cation form होता है अब यहाँ पे क्या होता है reaction medium में Water Molecule रहते है तो यह Water Molecule इस Positive जो Charge है यहाँ पे Attack कर देता है और यहाँ से हमें Finally जो मिलता है That is CH3CH2OH यानि कि हमें मिलता है एक Alcohol तो हम Ethylene Molecule से Ethyl Alcohol बना सकते है यह Hydration Method इसको हम कहते है Hydration Method तो Ethylene से हम Ethyl Alcohol बना सकते है तो Similarly हम कोई भी Olyphant जो Molecule होता है कोई भी Olyphant जो Molecule होता है Olyphant में से हम Hydration Method अगर हम Apply करेंगे तो हमें क्या मिलेगा हमें मिलेगा Alcohol तो Industry जो मतलब प्रिपेर किया जाता है जब आलकोहोल को प्रिपेर किया जाता है तो उसके लिए हम क्या यूज करते है हम यह Hydration Method यूज करते है इनमें क्या होता है इल्ड जो होता है वो काफी हाई होता है तो इसमें Oliphants का Use होता है तो इसलिए अगर हम यहाँ पर Options चेक करेंगे तो Option 1 will be the right one ओके Oliphants अब हम बाकी Options चेक करेंगे Option 2 पर है Fermentation Fermentation क्या होता है Fermentation यानि कि अगर हम Starting जो Material होता है That is Sucrose सुक्रोज में से क्या होता है पहले फॉर्म होता है Glucose And then उसके बाद फॉर्म होता है Alcohol तो यह जो Ethyl Alcohol जो होता है That is for me तो यह जो process होता है यह जो हम करते है That is in presence of yeast तो yeast में क्या होता है काफी सारे enzymes होता है तो वो enzyme यह जो process है इसको मतलब complete करने में मदद करते है तो यह process जो होता है वो enzymes के presence में होता है और oxygen molecule के absence में होता है इन absence of oxygen molecule और enzyme के presence में होता है और साथ में byproduct की तरह carbon dioxide form होता है byproduct as a byproduct carbon dioxide form होता है तो इस process को हम कहते है fermentation fermentation क्या होता है जो wine industry होता है या फिस जो रिक इंडस्ट्री होता है मतलब द्रिक्स ढूं से पीटे हैं उसमें फर्मेंटेशन को यूस के आ जाता है वहाँ पे य gum किया वहां पी क्या होता है जो फूट सोते है रैप रेप जो नहीं दो आ से मतलब ऐसे बनाते है इथाहिल आलकोल को बनाया जाता है इस प अच्छ प्ञे पर है मुलासेस के अचितर असे ऑच्टेर यह गलोगोट तहの है दőल सब्सक्रा बना सकते हैं फॉर प्रकुल मेरे सब्सक्राइब करते हैं है कफ़ेड से जरॉड़ फी एग तु थम्त फॉर इंग्जाम्पल अगर हम एसिटल लेगे असिटल लिएट को अगर हम नीकेल हईडोजन या फिर पैलाडियं हईडोजन इससे अगर हम रिडूस करेंगे तो क्या होगा हमें जो मिलेगा ती दी थानल उके तो जो एल्डी हाइड होते है एल्डी हाइड ग्रूप जो है बोर, डिदीउस, ओके, आलकोछोल ग्रूप में फॉर्म हो रहा है, ओके, आलकोछोल ग्रूप में कनवर्ट हो रहा है, तो इसको हम कहते हैं, रिडाक्षन, नौट हाइडूरेशन, तो यहां भी इसीले करेक्ट आप्शन है, आप्शन वन, ओलिफिन से, औलिफिन में अगर हम हाइड्रेशन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा इधानल ओके? थांक्यू